हेलो बच्चो इस अध्याय में रासाइनिक अभिक्रिया को समझने के लिए आप लोग ने बहुत सारे क्रिया कलाब किये हैं चलिए हम भी एक क्रिया कलाब करते हैं और इस क्रिया कलाब के माध्यम से हम रासाइनिक अभिक्रिया के एक और प्रकार को समझने की कोशिश करेंग लोहा मतलब आइरन आइरन का रासायनिक संकेत तो आप लोग जानते ही होंगे जी बिल्कुल इसी के साथ मेरे पास यहाँ परक्नली में देखिए यह नीले कलर का वीलियन आपको दिखाई दे रहा है यह है कॉपर सलफेट जिसे हमने समान सांदरता में लिया हुआ है कॉपर सलफेट का रासायनिक सूत्र सी यू एसो फोर तो चलिए हम अपने क्रिया कलाब के शुरुवात करते हैं इसके लिए हम किसी एक परक्नली को ऐसे ही अवस्ता में छोड़ देते हैं और दूसरी परक्नली में इस धागे से बंधी हुई लोहे की कील को वीलियन में इस प्रकार से डुबाएंगे कि वह पूरी तरके से डूब जाए पर बच्चों साब्धानी ये रखें कि हमें लोहे की इस कील को रेतमल पेपर से अच्छे से रगड कर साफ करना होगा तो चलिए इसे डुबा दे 30 मिनट के लिए इस प्रकार परक्नली में डुबा कर रख देते हैं तो इस तरह हमने लोहे की कील को कॉपर सेलफेट के वीलियन में 30 मिनट के लिए डुबा कर छोड़ दिया है अब हम बिल्कुल 30 मिनट के बाद वापस आकर देखेंगे की इसमें क्या परिवर्तन हुआ है तो बच्चों चलो अब हम 30 मिनट बाद इस कील में हुए परिवर्तन को देखते हैं देखिए इसे मैं इस तरीके से इस वीलियन से बाहर निकाल लेती हूँ और अब एक दूसरी कील से जिसे हमने वीलियन में नहीं डुबाया था इससे इसकी तुलना करते हैं देखिए तो क्या आप इसमें कोई परिवर्तन देख पा रहे हैं हम यह देख रहे हैं कि इस कील में एक तामबे का रंग का लेयर दिखाई दे रहा है हमें है ना और इसके साथ ही यह जो परखनली में हमने कौपर सेलफेट रखा हुआ था इसमें से यह जो अपनी पूर्ववस्था में था इसका रंग तो वही है लेकिन जिसमें हमने कील डुबा रखी थी उसका रंग हलका हो गया है इसके पीछे कारण यह है कि जो आयरन होता है वह कौपर से अधिक सक्री होता है इसलिए आयरन ने कौपर सलफेट के विलियन में से कौपर को विस्थापित कर दिया और वही कौपर जो है वो हमारी इस कील में उपर परत के रूप में चड़ा हुआ है और इसी वज़े से परकनली के विलियन का जो रंग है वो भी हलका हो गया है क्योंकि आयरन ने कौपर को विस्थापित किया तो इस प्रकार की रासाइने का भिक्रिया को हम विस्थापन भिक्रिया कहते हैं इसकी रासा नहीं कभी करिया आप यहां पर देख पा रहे हैं